और ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं दुबई से, जहाँ पर आपको राज्यसभा सांसद Kartikeya Sharma, India News founder promoter Kartikeya Sharma नजर आ रहे हैं।
में उस पर।
साथ ही आपको चिराग पासवान भी इन तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। दरअसल ये तस्वीरें जो हैं वो हम आपको दिखा रहे हैं, जहाँ पर दुबई में तीन दिन भारत उत्सव का आयोजन जो है वो किया जा रहा है। इस दौरान तीन दिनों तक देशभक्ति से ओतप्रोत सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। इसके साथ ही वहां पर नाट्य महोत्सव भी होगा। और खास बात यह है कि तीन दिनों तक भारत उत्सव का ये आयोजन दुबई में पहली बार हो रहा है और इसमें UAE में रहने वाले सभी भारतीयों को इस आयोजन से जोड़ा जाएगा। ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर इस वक्त एक एग्जीबिशन की ये तस्वीरें हैं, जहां पर आप देख सकते हैं तमाम तस्वीरें जो हैं वो लगाई गई हैं और वहां के लोगों से मुलाकात करते हुए, बातचीत करते हुए राज्यसभा सांसद कार्तिकेय शर्मा को आप देख सकते हैं। ये सीधी तस्वीरें हम आपको दुबई से दिखा रहे हैं। पंद्रह अगस्त को दुबई में फहराया जाएगा तिरंगा और ये पहली बार कार्यक्रम का आयोजन जो है वो किया जा रहा है। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम का मकसद है सभी भारतीयों को इस आयोजन से जोड़ना जो दुबई में रह रहे हैं। तीन दिन तक भारत उत्सव के दौरान भारत के सभी प्रांतों के सांस्कृतिक कार्यक्रम जो हैं यहाँ पर आयोजित किए जाएंगे और इसके साथ ही इस उत्सव में मध्य प्रदेश के डॉक्टर प्रदीप रॉय, चिराग पासवान, अजय आलोक और कार्तिकेय शर्मा सहित अन्य प्रमुख अतिथि और उद्योगपति भी शामिल होंगे। उत्सव की शुरुआत जो है वो वंदे मातरम से होगी और साथ ही समापन राष्ट्रगान से होगा। पंद्रह अगस्त को सभी जो है मिलकर यहाँ पर ध्वजारोहण करेंगे और इसके साथ ही भारत उत्सव UAE के लोगों के लिए भारतीय कला और संस्कृति की भावना का जश्न मनाने वाला अपने आप में अनूठा आयोजन है और इसमें कला, शास्त्रीय भारतीय संगीत, साहित्य चर्चा, लघु फिल्में आदि प्रदर्शित की जाएंगी। कार्यक्रम में आपको बता दें भारतीय के प्रमुख कारोबारी नेताओं का टॉक शो भी होगा और साथ ही भारत उत्सव में तीन हजार से अधिक लोगों के शामिल होने की उम्मीद जो है वो जताई जा रही है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर आप चिराग पासवान को देख सकते हैं, साथ ही राज्यसभा सांसद कार्तिकेय शर्मा भी आपको इन तस्वीरों में नजर आ रहे होंगे। दोनों मुलाकात करते हुए, हाथ मिलाते हुए तस्वीरों में देखे जा सकते हैं। दुबई में पंद्रह अगस्त को फहराया जाएगा तिरंगा। कला, शास्त्रीय संगीत और लघु फिल्में जो हैं वो प्रदर्शित की जाएंगी और पहली बार इस तरह का कार्यक्रम जो है वो दुबई में हो रहा है। तीन दिन का ये भारत उत्सव है जिसका मकसद है सभी भारतीयों को इस आयोजन से जोड़ना और इस दौरान तीन दिनों तक देशभक्ति से ओतप्रोत सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। इस दौरान वहां पर नाट्य महोत्सव भी होगा। खास बात यह है कि तीन दिनों तक भारत उत्सव का ये आयोजन दुबई में पहली बार हो रहा है और इसके साथ ही UAE में रहने वाले सभी भारतीयों को इस आयोजन से जोड़ा जाएगा। देखिए, वहां पर आप कार्तिक, राज्यसभा सांसद कार्तिकेय शर्मा को आप देख सकते हैं लोगों से बातचीत करते हुए, और जो खास मेहमान वहां पर पहुंचे हुए हैं उनसे मिलते हुए इस कार्यक्रम में शामिल हुए हैं वो और अपनी बात रखेंगे। साथ ही चिराग पासवान को भी आप देख सकते हैं इन तस्वीरों में, जहां पर चिराग पासवान और राज्यसभा सांसद कार्तिकेय शर्मा दोनों बात करते हुए नजर आ रहे हैं। दुबई में आजादी का ये अमृत महोत्सव जो है ये पहली बार इस तरह का आयोजन हो रहा है। अनोखे तरीके से आजादी का जश्न जो है वो देखने को मिलेगा। प्रवासी भारतीयों का UAE में भारत उत्सव जो है मनाया जा रहा है। तीन दिन तक भव्य कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। देशभक्ति से भरपूर सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे। दुबई में पहली बार भारत उत्सव का आयोजन किया जा रहा है और इसके जरिए आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से विश्व पटल पर देश का मान, तिरंगे का मान सम्मान कैसे लगातार बढ़ रहा है। जब इस तरह के कार्यक्रम सिर्फ भारत की धरती ही नहीं बल्कि विदेशों में भी आयोजित किए जाते हैं और बड़ी संख्या में भारतीयों में उत्साह जो है वो देखा जाता है, तो ये तस्वीरें बताती है कि कैसे दुनिया भर में भारत का मान सम्मान बढ़ रहा है। और यहाँ पर आप तस्वीरों में देख सकते हैं इस कार्यक्रम में पहुंचे हैं Kartikeya Sharma. India News promoter founder Kartikeya Sharma इस वक्त कार्यक्रम में मौजूद नजर आ रहे हैं, आप तस्वीरों में देख सकते हैं। साथ ही चिराग पासवान भी आपको इस कार्यक्रम में नजर आ रहे होंगे। इसके अलावा मध्य प्रदेश के डॉक्टर प्रदीप रॉय, अजय आलोक सहित अन्य प्रमुख अतिथि और उद्योगपति जो हैं वो इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। और साथ ही इस उत्सव की शुरुआत जो है वो वंदे मातरम से होगी, समापन पर राष्ट्रगान होगा। 15 अगस्त को सभी मिलकर ध्वजारोहण करेंगे। भारत उत्सव UAE के लोगों के लिए भारतीय कला और संस्कृति की भावना का जश्न मनाने वाला अपने आप में अनूठा आयोजन होगा। इसमें कला, शास्त्रीय भारतीय संगीत, साहित्यिक चर्चा, लघु फिल्में जो हैं वो प्रदर्शित की जाएंगी। कार्यक्रम में भारतीयों के प्रमुख कारोबारी नेताओं का टॉक शो भी होगा। भारत उत्सव में 3000 से अधिक लोगों के पहुंचने की आशंका जताई जा रही है। बड़ी संख्या में लोग जो हैं वो इस कार्यक्रम में पहुंचेंगे, जो भारतीय वहां पर रहते हैं।
तो ये सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आप तस्वीरों में देख सकते हैं दुबई में आज़ादी का अमृत महोत्सव अनोखे तरीके से आज़ादी का जश्न जो है वो मनाया जा रहा है और आज से ही इस कार्यक्रम की शुरुआत हो गई है। तीन दिन तक ये पूरा कार्यक्रम यहाँ पर रहने वाला है। अप्रवासी भारतीय UAE में मनाएंगे भारत उत्सव। तीन दिनों देशभक्ति कार्यक्रमों में मध्य प्रदेश के लोग भी जो हैं वो शामिल होंगे। वहां पर जो लोग रहते हैं दुबई में भारत की आज़ादी का जश्न जो है वो उस बार देखने को मिलेगा। किस तरह से देश जो है वो आज़ादी के जश्न में डूबा हुआ है, लगातार हम देख रहे हैं। यहाँ पर भी किस तरह से तिरंगा बाइक रैली निकाली जा रही है और तमाम बड़े नेता, खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आग्रह कर रहे हैं कि हर घर तिरंगा जो कैंपेन है उससे बड़ी संख्या में लोग जो है वो जुड़े और यही आज़ादी का जश्न जो है स्वतंत्रता दिवस पर UAE में भारत उत्सव मनाया जा रहा है। तीन दिन का ये पूरा कार्यक्रम है जिसमें।